नमस्कार मैं हूँ कुमार गजेंद्र जन्पत ओन्डा स्पॉर्ट में आपका स्वागत है हमारे दूसरे सोसल मीडिया प्लेटफॉर्म पॉडकास्ट विद कुमार गजेंद्र में भी आपका स्वागत है आज का दिन दिल्ली के लोगों के लिए उन लोगों के लिए जो सरकार के सताय हुए थे अरविंद केजरीवाल के सताय हुए थे उनके लिए बहुत बड़ा दिन है अर्विंद केजरीबाल को जेल भेज दिया गया है अब अर्विंद केजरीबाल दिल्ली के तिहार जेल के कैदी होंगे और वही पहुचे हैं जहां पर उनके सहयोगी पहुच चुके थे जी हां हम ये बात इसलिए कह रहें दिल्ली की जो कावेरी भावेजा की जो अदालत है आज E.D. की डिमांड पर और रिमांड खतम होने के बाद E.D. की डिमांड पर अर्विंद केजरिवाल को 14 दिन की नियाइक हिरासत में तेहार जेल भेज दिया गया आज सबसे बड़ा दिन है दिल्ली के उन लोगों के लिए जो अर्विंद केजरिवाल ने ऐसा कोई सगा नहीं जिसे उसने ठगा नहीं ये देखिए जितने भी हम आपको इसलिए कह रहें जिसवक्त दिल्ली के जूज रही थी कोरोना के वक्त अर्विंद केजरिवाल अपना सीस महल बनवा रहा था ये ऐसा ठगता मफलर में बनकर खास्ता हुआ दिल्ली के सत्ता तक पहुँचा अन्ना हजारे की चाती पर पैर रखके और इसने तवाई मचा दी घोटालों का सरदार बन गया जिन घोटालों को मिटाने आया था करप्शन को मिटाने आया था उनी के आज सबसे ज्यादा चार्ज अर्विंद केजरिवाल की सरकार पर लगे हैं बहुत बड़ा दिन है आज तिहार जेल पहुच गया है समय का चक्र घूम चुका है अर्विंद केजरिवाल ने जितने पाप किये उनका फल अब उस रोपार हिस नहीं तह उसमे नहीं त्हुत परेवता अस्प्टाल बंद कर दिये गए वहार पर जितने लोग गंबीर भीमारियों वह वह सब मा मार ने गाये सिर्फ रखा गया कोडोरा से मरने वालों का बाकी सब खत्म हो गये इसके बाद महला क्लिनिक फेल साबित हुए, कोई इलाज कराने नहीं गिया, भूतों ने इलाज कराया, फरजी लैब टेस्ट के नाम पर करोड़े रुपे की लूट मचा दी, इसके बाद DTC के वो वालेंटर्स जिनको ये कहकर रखा गया था, हम DTC में मार्सल रख रहे हैं, उन सब को बाहर न नर्सली में सिफ्ट कर दिया गया, और जिनकी नौकरियां चली गई, कोई कहीं पर नौकरी नहीं मिली, MCD को लूट के खा गए, बिल्ली सरकार को लूट के खा गए, अस्पतालों का बुरा हाल है, महला क्लिनिक सब फेल साबित हुए पूरी तरीके से, 78,000 करोड रुपे का दिल्ली में जलबोड गोटाला है, मुफ्त की रेवडियां बाटने के नाम पर जो आए, जो बिजली के बिल की बात करते हैं, बिजली का बिल 28 सारी को अगर रेज होता है, 28 सारी को मोवाइल बिल की तरह रेज हो जाता है, यहाँ पर उन्होंने इतना लूटा है, जो आप स दिल्ली का दम गुटा रहता है, इस पे आरोप लगाना, उस पे आरोप लगाना, और सबसे बड़ी बात, जो अरविंद केजरीवाल का वोटर था, खास तोर पे, वो अगर आप गोर से देखें और सोचें, कि जब यमुना में इसमार बार आई थी, सबसे पहले उन्ही को म बहुत के मुँ में धकेल दिया, लेकिन अपना 2% का कमिशन 12% करके 6% खा गए, सराब घोटाला, इसके अलाबा ना जाने, कितने घोटाले, कितने लोगों को नौकली से निकलवा दिया, हम आपको ये भी बताते हैं, कि जो मीडिया के लोग, अगर इसको सपोर्ट करते हैं, ऐसे जालिम आदमी को, तो आप एक चीज समझिये, मीडिया को सबसे पहले, इसने दुथकारना सुरू किया, इससे पहले, 2012 से पहले, मीडिया के लोगों की बड़ी इज़त हुआ करती थी, जो दिली सेकरेटी एट है, उसमें मीडिया के लोगों की एंट्री बेंड करने व बहुत बड़े बड़े जो पत्रकार थे, जो अपने आपको बड़े नाम कहलाते थे, टीवी के, मैं आपको उनके नाम नहीं ले सकता हूँ, लेकिन एक समय पे रामनी ला मैदान में इसके चंपू हुआ करते थे, इसी की प्रिवी की मुक्त की दारू पिया करते थे, और किसी के गाल बजाया करते थे, वो सब आज नौकरी से बाहर हो चुके हैं, और अपने यूट्यूब चैनल चलाकर अपना पेट पाल रहे हैं, बहुत बड़ी बात हम आपको बता रहे हैं, अर्विंद केजिवाल अब तिहार जेल जा चुके है, सैनिटाइज किया जा चुक संधिय सिंग जो चाती तोक तोक के कहा करते थे, मुझे बंद करके दिखाओ, वो भी गए, और सबसे बड़ी बात यह है, इनका जो कम्मुनिकेशन हैड था विजे नायर, देखिए, आप फ्रॉड यहां पर आप इस बात को ऐसे समझेए, कि यह जो फ्रॉड है, यह में है, उसके अंदर इनका कम्मुकेशन हैड विजे नायर रहता था, इसके अलावा जो आतिसी को जो बंगला अलोट हुआ है, उस बंगले के अंदर आज भी मनीश सिसोधिया की फैमली रह रही है, कितना बड़ा-बड़ा फ्रॉड यहां पर निकल के सामने आ रहा है, इस के अलावा जिस तरीके की इसने लूट मचाई, जिस तरीके का हर आदमी से इसने बदला निकाला, हर अधिकारी इनका दुसमन था, हर अपसर इनका दुसमन था, हर वो आदमी जो अर्विंद केजिवाल की बात नहीं मानता था, उसको नौकरी से बाहर करा दिया गया, लाख तीडी अंदर सेलरी नहीं मिल रहिए इसके अलावा दिली के अंदर बहुत बुरा हाल है हालत यह हालत यह हैं कि जो डिली के सपताल हैं उनके अंदर भी जितनी नर्से just पढ़े में दॉक्तेत्र लेकार को साथ्वाहने नहीं में ंनिश्जजली नहीं इसके अर्विंद केज्रिवाल मुफ्त की रेवडियों पर मौज काटने वाला अर्विंद केज्रिवाल अब तेहार जेल के अंदर पहुच गया है और अब तेहार में आप देखें ड्रामे बाजी देखें इनकी कभी इन्होंने इस पर कोई काम नहीं किया लेकिन किताब मांगेंगे पढ़ने के लिए महावारत मांगेंगे पढ़ने के लिए और अर्विंद केज्रिवाल का आपको बताए कि लालस देखिए सत्ता और कुर्सी के लिए कि उन्होंने कुर्सी और टेबल की अदालत में मांग की है कि तिहार जेल के अंदर उन्हें कुर्सी और टे बाद साथा अली बाबा चालीस चोरों का अली बाबा अब टेहार जेल के अंदर बैठेगा और आप विश्वास कीजिए अब वो जेल से बाहर नहीं आएगा क्योंकि बहुत पुक्ता सबूत है अब इसके बाद CBI की टीम इन से पूछास के लिए बैठी है तैयार इसके पतवन्त सिंग पन्नू ने जो आरोप लगाए है 133 करोड रुपे इसको देने के जो आतंकवादी देविंदर सिंग भुलर को छोड़वाने के लिए उस पे भी एनाए अलग से मुकदमा दर्ज करेगी अर्विंद केजिवाल पे और इसमें भी जाच होगी पंजाब की सर सब्सक्राइब करेंगे और दिल्ली के अंदर एक तरीके से संवेधानिक संकट की घोशना कर देंगे और इनसे नाम मांगेंगे के नाम देरीजे बना देते हैं नहीं बनाएंगे तो 24 गंटे के अंदर या तो राष्टपती सासल लग जाएगा अधरवाइज सुनिता केज रिवाल या 30 में से कोई एक मुख्यमंत्री बना दिया है बहुत बड़ी बात है बहुत बड़ी ख़बर है आज के लिहाज से क्योंके अरविंद केज रिवाल अब समय का चक्र घूमा और जो सब को सब के बारे में सक करता था चोर था लुटेरा था सारे इतने लोगों का ह बहुत जल्दी बहुत सारी बाते आपके सामने रखेंगे तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए अगर आपको हमारी ख़बर अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखें अगर आप ह हमारे चैनल पर नए है तो हमारे चैनल को जौइन जरूर कर ले इसके अलावा अगर आप हमें आर्थिक रूप से मदद करना चाहते हैं तो आप हमारे सुपर थैंक्स के बटन को दवा कर आर्थिक रूप से आप हमें मदद भी कर सकते हैं जैहिं जै भारत